थे। हर दिन दोनों साथ में ही शिकार कराने जाते और शिकार को माराकर साथ में बराबर बराबर खाते थे। दोनों के बीच में विश्वास और भरोसा भी खूब था। कुछ समय के बाद ही शेर और शेरानी दो पुत्रों के माता पिता भी बन गए। जब शेरानी ने बच्चों को जन्म दिया तो शेर ने यूजेस कहा कि अब से तुम शिकार पार मत जाना। घर पर रहकर खुद की और बच्चों की देखभाल कराना। मैं अकेले ही हम सब के लिए शिकार लेकर आऊँगा। शेरानी ने भी शेर की बात मान ली और उस दिन से शेर अकेले ही शिकार के लिए जाने लगा। वही शेरानी घर पर रहती और बच्चों की देखभाल करती। बदकिस्मती से एक दिन शेर को कोई भी शिकार नहीं मिला। थकहार कर जब वह खाली हाथ घर की तरफ जा रहा था तो यूज रास्ते में लोमड़ी का एक बच्चा अकेले घूमता हुआ दिखाई दिया। उसने सोचा आज उसके पास शेरानी और बच्चों के लिए कोई भोजन नहीं है तो वह इस लोमड़ी के बच्चे को ही अपना शिकार बनाएगा। शेर ने लोमड़ी का बच्चा पकड़ा, लेकिन वह बहुत छोटा था, जिस वजह से वह उसे मार नहीं सका। वह उसे जिंदा ही पकड़ाकर घर लेकर चला गया। शेरनी के पास पहुंचकर उसने बताया कि आज उसे एक भी शिकार नहीं। रास्ते में यूज या लोमड़ी का बच्चा दिखाई दिया तो वह यूज ही मारा कर खा जाए। शेर की बातें सुनकर शेरानी ने कहा, जब तुम आयसी बच्चे को नहीं मार पाए तो मैं कैसे आयसी मार सकती हूँ? मेन आयसी नहीं खा सकती है। आयसी भी मैं अपने दोनों बच्चों की ही तरह पाल पोसाकर बड़ा करूंगी और यह अब से हमारा तीसरा पुत्र होगा। उसी दिन से शेरनी और शेर लोमड़ी के बेटे को भी अपने पुत्रों की तरह प्यार कराने लगे। वह भी शेर के परिवार के साथ बहुत खुश था। अनहीन के साथ खेलता कूदता और बड़ा होने लगा। तीनों ही बच्चों को लगाता था कि वह सारे ही शेर हैं। जब वह तीनों कुछ और बेड यूएन टू खेलने के लिए जंगल में जाने लगे। एक दिन अनहॉन वहां पर एक हाथी को देखा। शेर को दोनों बच्चे उस हाथी के पीछे शिकार के लाए लाग गए। वही लोमड़ी का बच्चा डर के मारे उन्हें ऐसा कराने से मना कर रहा था, लेकिन शेर के दोनों बच्चों ने लोमड़ी के बच्चे की बात नहीं मानी और हाथी के पीछे लगे रहे और लोमड़ी का बच्चा वापस घर पर शेरानी मान के पास आ गया। कुछ देर बाद जब शेरनी के दोनों बच्चे भी वापस ए तो अनहॉन जंगल वाली बात अपनी मान को बताई। अनहॉन बताया कि वह हाथी के पीछे गए, लेकिन उनका तीसरा भाई डरकर घर वापस भाग आया। ऐसी सुनकर लोमड़ी का बच्चा गुस्सा हो गया।
उसने गुस्से में कहा कि तुम दोनों जो खुद को बहादुर बता रहे हो, मैं तुम दोनों को पटाकर ज़मीं पर गिरा सकता हूँ। लोमड़ी के बच्चे की सुनकर शेरनी ने उसे समझाया कि उसे अपने भाइयों से इस तरह की बात नहीं करनी चाहिए। उसके भाई झूठ नहीं बोल रहे, बल्कि वे दोनों सच ही बता रहे हैं। शेरनी बात भी लोमड़ी के बच्चों को अच्छी नहीं लगी। गुस्से में उसने कहा, तो क्या आपको भी लगाता है कि मैं डरपोक हूँ और हाथी को देखाकर डर गया था? लोमड़ी के बच्चे की इस बात को सुनकर शेरनी उसे अकेले में ले गई और उसे उसके लोमड़ी होने का सच बताया। हमाने तुम्हें भी अपने दोनों बच्चों की तरह ही बड़ा किया है, अनहीन के साथ तुम्हारी भी परवरिश की है, लेकिन तुम लोमड़ी वंश के हो और अपने वंश के कारण ही तुम हाथी जैसे बड़े जानवर को देखाकर डर गए और घर वापस भाग ए। वही तुम्हें दोनों भाई शेर के वंश के हैं, जिस वजह से वह हाथी का शिकार कराने के लिए उसके पीछे भाग गए। शेरनी ने आगे कहा कि अभी तक तुम्हारे दोनों भाइयों को तुम्हारे लोमड़ी होने का पता नहीं है। जिस दिन उन्हें यह पता चलेगा वह तुम्हारा भी शिकार कर सकते हैं। इसलिए अच्छा होगा कि तुम यहाँ से जल्द ही भाग जाओ और अपनी जान बचा लो। शेरनी से अपने बारे में सच सुनकर लोमड़ी का बच्चा डर गया और मौका मिलाते ही वह।